नरेंद्र मोधी जिन्दाबाद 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 वर्ष को विश्वगुरू बनाने का कारे किया है ऐसे यश्वश्वी प्रधान मंत्री हम सबों के बीच प्रस्तुत है उपस्तित है यह हम सभी पूर्णिया वर्षों के लिए बहुत ही गर्व का विशे है एक बार हम सभी जोर्दार करतल धोनी के साथ उनका स्वागत जोर्दार ताली होनी चाहिए भारत माता की जै नरेंद्रमोधी जिन्दाबाद नरेंद्रमोधी जिन्दाबाद भारत माता की भारत माता की वन दे वन दे अब मैं अगले स्वागत भाषन के लिए नेंडिये प्रत्याशी पूर्णिया श्रीमान संतोस कुष्वाजी से आगरा करती हूँ कि वो यहाँ पर आए और अपने स्वागत भाषन से माननिये प्रदान मंत्री जी को स्वागत करें आज के से शुनावी सभा में परमादर्णिय देश के जनजन के संकट मोचक युग दिरिश्टा विश्वे भारत का परचम लहराने वाले मान्य प्रदान मंत्री नरेंद भाई मोदी जी को आपका मा पूरन देवी की धर्ती संत सीरोमनी महर्शी महीं जी महराज की कर्म भूमी आंचलिक कथाकार फनिस्वरनात रेनू की धर्ती बोला पासवान जी की धर्ती पे आपका हार्दी कभी नंदन करते हैं आप हमारे हम आपके अभारी हैं आप यहां पहुँच कर हमें अपना आसिरवाद देने का काम किया है इस मंच पे उपस्थेत शम्मानित मंच राज्षभा सांसत संजय जहाजी बिहार सरकार के मंत्री परिशत के सदसगन मान्य विधायक गन नगर परिशत की महापोर मंच पे बैटे समी सम्मानित जिला अध्यक्ष और NDA के कारिकरता साथे आप सबोंने और अलग-अलग हिस्से से आए हुए सभी सम्मानित जनता जनारदन आप सभी मालिक को मेरा पुणाम मेरा नमस्कार आप सबोंने मुझे दो बार आसिरवाद देके लोग सभा भेजने का काम करने का काम किया है 2005 के पहले यहां की इस्तिती क्या थी ना बिजली थी ना सरके थी किसी चीज का अस्तित्व ही नहीं था सूबे में तो जंगल राज था लेकिन पूर्णिया में महा जंगल राज था और उसी जंगल राज के संस्था पक सदस आज आप सबों के बीच में भेश बदल कर आए हैं और आपके आँखों में धूल जोकने का प्रियास कर रहा हैं ये बहरुपिया प्रियासी के समय कितनी बहनों ने बिद्वा हो गई कितनी मां के कोखुजर गए यह आप सबको पता है क्या आप चाहेंगे कि फिर से पूर्णिया में ऐसे जंगल राज की वापसी हो हमारे परतिजवंदी पूछते हैं कि दस वर्षों में मैंने क्या किया मैं बताता हूँ कि मेरे संसेदिया छेतर में सुसाचन आया गुंडा राज समाप्त हुआ रंगदारी टेक्स बंद हुई इनिवर्सीटी मेडिकल कालेज एगरिकल्चर कालेज जी एनिव कालेज एनिव कालेज खुलने का काम हुआ और हम लोग तो कलम और किताब बाटने वाले लोग हैं हम लोग कोई पूर्लिया में आर्स गिला के बाटने वाले लोग नहीं हैं और इतना ही नहीं पूर्णिया में मेरे कारिकाल में पास्पोर्ट ओफिस भी खुला बिहार बोट की बिहार मात्विक शिक्षा बोट की काडियाले भी खुली सीमेंट सेंटर जो पस्मों के सुधार के लिए खुला शिक्स लेन सरक का निर्मान यहाँ पे वेवसाही के लिए भाई मुक्तबाता बनाया गया दरजनों मौल खुली दरजनों अस्पताल खुले कई काम ऐसे हुए हैं यहाँ पे नामचिन वहनों की नामचिन जो देश का प्रोड़क्ट है उसका यहाँ पे समीश जीशकों का सोर मिला था तो वह हम बताते हैं आपने क्या किया बहुत मुश्किल थे 15 वर्सों में पूर्णिया का जो दाग जुला है उस दाग को फिर से पूर्णिया में नहीं परने देना है यह जो अराजक किस्थिती थी उसको नहीं आने देना है आपको बताते हैं कि आपने 15 सालों में आपने 15 सालों में 30 से अधिक राजनीतिक हत्या करवाने का काम किया और 30 से अधिक बेफसाईयों को यहां से पलाइन करने के लिए मजबूर किया यहां के डाक्टरों को पलाइन करने के लिए मजबूर किया आपने यहां के हमारे पुर्विधाग सहीद अजीज सरकार को एक सो गोलियों से भुजवाने का काम किया यह जनता ने आपको काम किया एक परत्यासी लाल टेल लेके आया हुआ है उससे भी हम कहेंगे कि हमारी ही पार्टी में थी लेकिन उनको नितीज जी ने जमीन से उठाके बिहार सरकार में मंतरी तक बनाने का काम किया उसके भी फीट में खंजट डालने का काम उन्होंने किया है इसलिए आज परधान मंतरी जी आये हैं जो पूर्णिया का विकास तेजगती से बढ़ रहा है और तेजी से बढ़े मानने मुक्त मंतरी जी का असिरवाद और मानने परधान मंतरी जी आज आसिरवाद देने के लिया है यह हम सब के लिए गर्व की बात है जो पूर्णिया का एरफोर्ट का मामला है दो हजार पचीस में पूर्तक पूर्णिया का एरपोर्ट चालू हो जाएगा मानने परधान मंत्री जी है तो इस चीज की गारेंटी है और जो विकास के काम है इनी सब्दों के साथ बहुत बहुत धन्यवाद बहुत बहुत आवार अब मैं पुर्णिया की पावन धरती पर बहुत बहुत स्वागत है एक बार सोड़ार तारियों से भारत माता की भारत माता की भारत माता की जय माई पुरण देवी बिशहरी माई की जय मैं बक्त प्रलाद और महर्ची मही बाबा की इस पावन धर्ती को नमन करता हूँ मौरियस सामराज के रूप में भारत के गवरव को दूर दूर तक फैलाने वाले समराट अशोक की आज जैन्ती भी है उनसे प्रिणा लेने वाले बड़ी संख्या में लोग आज भाजपा को अपना आशिरवात देने आये हैं एंडिये सरकार की तीसरी पारी को लेकर पहले से भी ज्यादा उत्सा नजर आ रहा है आपका ये उस्था बता रहा है पिर एकबार पिर एकबार पिर एकबार पिर एकबार विक्सित भारत के लिए चार जून चार जून चार जून साथियों आज एंडिये सरकार के लिए वन्चित सोसित वर्ग हमारी पहली प्रात्विक्ता है जिसको किसी ने नहीं पूछा हम उसको पूझ रहे है एक समय था जब केंद्र की सरकारें बिहार को पिछड़ा कहकर पिछा छुड़ा लेती थी बिहार की सरकारें सिमान्चल को पिछड़ा कहकर के पलड़ा जाड़ लेती थी लेकिन हम ने सिमान्चल और पूर्णिया के पूर्ण विकास को अपना मिशन बनाया है इंडिये सरकार ने सिमान्चल के भागे को बदलने के लिए आकांची जीला और अब आकांची ब्लोग ऐसी बहुती महत्वा कांची योजना चलाई आज हमारे पूर्णिया ने देश में सबसे बहतर प्रगति करने वाले आकांची जीलो में अपनी जगह बनाई है मैं इसके लिए पूर्णिया के लोगों को बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ साथियों आपका उच्छा अद्भूत है ऐसा उच्छा बहुत कम ही देखने को मिलता है लेकिन अगर आपका उच्छा मेरी आवाज पहुँचने ही नहीं देगा तो फिर इस सभा का फाइदा क्या होगा तो मेरी बात वहां बैठे लोग सुन सके इसलिए मेरी आप से प्रांचना है कि आपके नारे आपके उच्छा को थोड़ा नीचे करें तो अच्छा होगा करेंगे मेरी बात को मेरी बात को मानेंगे पका मानेंगे बिहार के लोग इतने बढ़िया है यहां के नवजवान इतने बढ़िया है कि मेरी हर बात को स्विकार करते हैं, यह मेरा सवभाग्य है साथियों, बिहार और पुर्णिया के पास सामर्थ की कभी कमी नहीं थी हमारे बिहार का किसान भरपूर मक्का उत्वादन करता है बिहार में जूट और मखाने की खेती भी खूब होती है पिछले दस वर्सों में हमने जूट की MSP को बढ़ा कर दो गुना किया है बिहार का 20 प्रतीशत मकाना अकेले पुर्णिया के किसान ही पैदा करते है हमने आपके इस सामर्थ को प्रोचान दिया नतीजा ये हुआ कि आपने मकाना के सीड प्रोडक्शन को करीब दो गुना कर दिया आज एंडिये सरकार मकाने को सूपर फूड के रुपे प्रमोट कर रही है मोटे अनाज यानि स्री अन्न की तो मोदी ने पूरी दुनिया में मार्केटिंग की है आपने जी ट्वेंटी में देखा होगा मोदी ने दुनिया के बड़े बड़े राध्पती प्रदान मंत्री को स्री अन्न मोटा अनाज खिलाया कहा कि हमारे छोटे किसानों की मेहनत है इसमें अम मोटा अनाज गरीब का खाना नहीं अमीरों का खाना बन रहा है इसका फायदा सीधे हमारे किसानों तक पहुंच रहा है मक्के को भी मुनाफे की फसल मनाने के लिए हमारी सरकार ने MSP पर खरीद बढ़ाई और अब तो मक्के से एथनल भी बनाया जा रहा है देश का पहला पूरे भारत का पहला ग्रीन फिल्ड एथनल प्लांट पूर्णिया में लगाया गया है हमारे नितिश जी ने ही इसका उद्गाटन किया था साथियों कृषी और उद्ध्योग के इन आउसरों को गती देने के लिए पूर्णिया में रेल और रोड के इंफ्रासेक्टर को भी आधुनिक बनाया जा रहा है कुछ समय पहले ही मैंने कटिहार जोगवानी रेल सेक्शन के विद्ध्यूती करन लोकारपन किया था हमारी सरकार सिमान्चल में अच्छी सडकों का निर्मान भी करवा रही है और अब तो वो दिन धूर नहीं जब पूर्णिया में हवाई जहाज भी उतरेगी हमारी सरकार सिमान्चल में बंदे भारत नमो भारत जैसी ट्रेनों के जरिये कनेक्टिविटी बढ़ाने और बहतर स्वास्प सुविधाओं के लिए भी काम करेंगी साथियों मोदी के लिए आपके सपने ही मोदी का संकल्प है इसलिए गाउं गरीब दलीद बंचीत दसकों से जिन समस्याओं से जूज रहे थे मोदी ने दस साल में उनका समाधान दिया है देश के पचीश करोड गरीबी से बहार तब आये जब हमने दिन रात उनके लिए मेहनत की देश के चार करोड गरीबों को पी एम आवा तब मिला जब आपने मोदी को सेवा करने का आशिरवाद दिया देश के पचास करोड से ज़्यादा दलीतों वंचीतों गरीबों का बैंक में खाता तब खुला जब आपने मोदी को आशिवाद दे करके सेवा करने का मोका दिया करोडों माताओं बैनों को चूले के दुए से मुक्तितम मिली जब मोदी ने उजवला सिलिंडर दे कर उनकी सूध ली देश के ग्यारा करोड परिवारों तक पहली बार पाइप से पानी तब पहुचा जब मोदी ने हर गर जल को अपना मिशन बनाया आज ग्यारा करोड छोटे किसानों के खातों में किसान सम्मान निजी भी एंडिये सरकार ही भेज रही है इन योजनाओं का बहुत बड़ा लाप हमारे तत्मा समाच महलदार समाच और रशीदेव समाच के मेरे परिजनों को भी हुआ है लेकिन साथियों मोदी इतने से संतूस्ट नहीं है जो काम हुआ है न वो तो ट्रेलर है ट्रेलर अभी हमें पूर्णिया को सिमान्चल को बिहार को और पूरे हिंदुस्तान को बहुत आगे लेकर जाना है कई बार लोग भूतते हैं कि मोदी के लिए समाच के आखरी पायदान पर खड़ा व्यक्ति हमारा दलीत पिछडा आदिवासी ये इतनी प्रात्विक्ता क्यों है ये समाच मोदी की प्रात्विक्ता इसलिए है क्योंकि यही समाच सबसे जादा गरीबी से प्रभावित है और मोदी गरीबी से ही निकल कर आपके बीच आया है मोदी के उपर अपने इस समाच का बाबा साब का और उनके सम्विधान का बहुत बड़ा कर्ज है इसलिए हमारी सरकार ने सम्विधान को एक स्रद्धा का स्थान मिले सम्विधान को आस्था का स्थान मिले सम्विधान के प्रती देश का प्रत्यक व्यक्ति समर्पित हो सम्विधान की भावना को हर देश वासी तक पहुचाने के लिए लगातार काम किया है हमारी ही सरकार ने देश में सम्विधान दिवस मनाने की शुरुवात की आज बाबा साब के सम्विधान को सेलिब्रेट करने के लिए बच्चों के स्कूलों से लेकर सुप्रिम कौर्ट और संसत्तक में कारिकम किये जाते हैं और ये वर्ष तो बहुत विशेथ हैं इस साल सम्विधान के 75 वर्ष की शुरुवात हो रही है जैसे हमने आजादी के 75 वर्ष पर आजादी का अम्रत महुच्चों मनाया इसी तरह इस वर्ष हमें सम्विधान के 75 वर्ष का पर्वम मनाना है हमने तय किया है हम देश के कौने कौने में बाबा साब के सम्विधान की भावना को लेकर जाएंगे देश की युवाप्वीडी को देश की गवरवसाली सम्विधान के निर्मान की प्रक्डिया उसके अध्याएं उसका महत्व बताएंगे लेकिन दूसरी तरफ वो लोग है जिनोंने आपातकाल में सम्विधान को रद करने सम्विधान को बंदग बनाने और सम्विधान को तोड़ने मरोडने का काम किया था हमें याद रखना है जो लोग सत्तावर सरकार को एक परिवार की मुठ़्ी में रखना चाहते हैं सम्विधान उनकी आँखों में हमेशा खटकता है इसलिए अब ये लोग सम्विधाने की व्यवस्ता से हुए चुनाव के नतीजों को अस्विकार करने की दमकी देने लगे हैं लेकिन इनके मनसुबे कामियाब न हो सम्विधान दलीत पिछडा आदिवासी की ताकत बना रहे इसके लिए हमें एक जूट होकर साथ खड़े रहना है साथियों अगले पांच वर्सों के कामकाईद के लिए बीजेपी ने अपना संकल्प पत्र जारी किया है इस संकल्प पत्र में मोदी ने गारंटी दी है देश के सभी जरुरत मंदों को आगे भी फ्री राशन मुप्त राशन मिलता रहेगा मोदी ने गारंटी दी है गरीब दलीद वंचित के कल्यान से जुड़ी योजनाओं को हम हर जरुरत मंद तक लेकर जाएंगे हमारी सरकार तीन करोड नए पक्के घर बनाएगी देश में सत्तर साल से अधिक उम्रके सभी बुजुर्गों को मुप्त इलाज की जिम्मेदारी भी सरकार उठाएगी आप अपने परिवार में अपने भुजुर्गों को कह दीजिए अब वो बिमारी को छुपाएं नहीं अगर कोई तकलीब है तो मोदी बैठा है ये मोदी की गारंटी है साथ्यों पिछले दस वरसों में NDA सरकार ने वो काम किये हैं जिने पहले असंभव माने जाते थे आज हर कोई कह रहा है बड़े कामों का दम सिरफ बाजपा के पास है NDA के पास है आपको याद होगा पहले अडोस पडोस के देश यहां हमला करके चले जाते से सीमा पर हमारे जवानों की आए दिन सहादत होती थी आप लोगों को दुख के साथ ही गुश्या भी आता था आपका मन करता था ना की इने घर में गुश कर मारो मोदी ने आपकी इच्छा का पालन किया और इसका नतीजा क्या हुआ जो देश हमें आखे दिखाता था वो कटोरा लेकर ये भटक रहा है साथियों दसकों से देश में लोग मांग कर रहे थे कि कश्वीर में अलग जंडा अलग सम्विदान नहीं चलना चाहिए जो लोग दिन रात सम्विदान के नाम पर हमको गालिया देते हैं न इतने दसकों तक उन्होंने राज किया आजादी के बाद उनके हाथ में सत्ता आई अब तक आई लेकिन उनमें हिम्मत नहीं थी कि बाबा साब आम बेड करके सम्विदान को जम्मू कश्मिर में लागू कर पाएं बाबा साब का सम्विदान वहाँ लागू नहीं होता था ये मोदी है जो सम्विदान को समर्पित है आज जम्मू कश्मिर में भी आन बान शान के साथ हमारा सम्विदान लागू हो गया कश्मिर से आपकी इच्छा थी तीन सो सत्तर हटनी चाहिए तो ये गमंड या गडबंदन वाले क्या कहते थे ये कहते थे कि तिन सो सत्तर हटी तो कश्मिर में आग लग जाएगी आज आर्टिकल 370 का the end हो चुका है अगर कश्मिर में नहीं भारत को बाटने वालों के मन्सूबों में जलन हो रही है आग लगी है साथियों कल राम नवमी का पवित्र त्योहार भी है ये लोग राम मंदिर के लिए भी यही कहते थे बोलते थे कि राम मंदिर बना तो देश में आग लग जाएगी आज हमारा राम मंदिर पूरी दुनिया में भारत का गवरव बड़ा रहा है अब कुंठा में गिरे ये कॉंग्रेस के लोग गमंडिया गडबंदन के लोग राम मंदिर का अपमान कर रहे हैं गमंडिया गडबंदन ने तो सनातन को मिटाने की कसम खा रखी है 26 अप्रिल को आपका वोट इन्हें बताएगा कि सनातन मिटता है या ये लोग रहते हैं साथियों हमारा सिमानचल बिहार का एक संवेजन सिल इलाका है वोट बैंक की राजरीदी करने वालों ने पूर्णिया और सिमानचल को अवैद गुश्पेट का ठिकाना बना कर यहां की सुरक्षा को दाउं पर लगाया है इसका सिकार हमारे दलीद, वंचीत, पिछडे और गरीब को होना पड़ा है हमारे दलीद भाईयों के गरों तक को जलाया गया था लेकिन मैं आपको आश्वासन देना चाहता हूं देश की सुरक्षा से खिलवाड करने वाला हर तत्व सरकार की नजर में है चार जुन का परड़ाम इसी सिमान चल के सुरक्षात ताय करेगा और जो लोग राजनितिक फायदे के लिए C.A. का विरोध कर रहे हैं वो भी एक बात जरूर जान ले ये मोदी है ये न डरने वाला है और ना ही जुकने वाला है साथियों आपने वो दौर भी देखा है जब बिहार में जंगल राज था उस समय बिहार के इस इलाके में महा जंगल राज हुआ करता था हिंसा, अराजकता, अफरान और प्रस्टाचार का यहां उद्योग चलता था नितिश जी के नेत्रत्में हमने बहुत मुश्किल से उस दौर को बदला है लेकिन आज एक बार फिर जंगल राज और महा जंगल राज वाले लोग उस दौर की बापस ही चाहते हैं इनका एक ही एजंडा है ब्रस्टाचार और लूट हमारे पूर्णिया में कहते हैं न हर बहाए से खर खाए बक्री खाए अचार बाव ये महनत गरीब जंता करे और मलाई ये आरजेडी वाले लूटे मोदी के रहते ये मुम्किन नहीं है इसलिए सब ब्रस्टाचारी के लूट के ठिकाने बचाने के लिए वो अब एक हो रहे हैं मैं कहता हूँ ब्रस्टाचार हटाओ ये कहते हैं ब्रस्टाचारी बचाओ मैं आपको एक गारंटी देता हूँ अगले पांच साल प्रस्टाचार के खिलाब और बड़ी कारवाईयों के पांच साल मानके चलिए साथियों पूर्णिया से एंडिये उमिद्वार श्री संतोष कुमार जी संतोष कुमार जी और कटिहार से दुलाल चंद्र गोश्वामी जी ये हमारे प्रत्यासी है 26 अप्रिल को आपको इसी उत्सा के साथ इने बोट करना है पूर्णिया और कटियार से जीत का रिकॉर्ड बनाना चाहिए बनाओगे गरगर जाओगे पोलिंग बुद्ध जीतोगे हर पोलिंग बुद्ध जीतोगे अच्छा मेरा एक और काम करोगे मेरा एक काम करोगे करोगे क्या ये मेरा काम है करोगे देखिए यहां से जाने के बाद गर गर जाईए और जाकर के सबसो कहिए कि हमारे मोदी जी आये थे उन्होंने आपको प्रणाम कहा है मेरा प्रणाम पहुचा दोगे देखिए मेरा प्रणाम पहुचेगा तो इस सभी परिवार के लोग मुझे आशिदवाद देंगे और जब परिवार के बुजुर्गों का अशिदवाद मिलता है न तो नई उर्जा मिलती है नई शक्ती मिलती है और मैं उसके लिए दोड़ता रहूंगा आपके लिए दोड़ता रहूंगा और पहले ही मैंने कहा था मेरा पल पल आपके नाम मेरा पल पल देश के नाम और इसलिए मेरा संकल्प है 24 by 7 24 by 7 for 2047 विक्षीद भारत के संकल्प को पूरा करने के लिए 24 by 7 हर पल आपका मेरे साथ बोलिये भारत माता की भारत माता की भारत माता की भारत माता की बहुत बहुत धन्यवाद अरेंडर मोधी इंदाबाद नरेंडर मोधी इंदाबाद भारत यजन तापाधी इंदाबाद अंडेगट बंदान इंदाबाद झाल झाल